इस स्टोरी वीडियो को पूरा ध्यान से सुने। ये कहानी है एक शेरनी के बच्चे की। तो आइए हम शुरू करते हैं। एक वक्त की बात है, शेरनी ने जंगल में एक बच्चे को जन्म दिया और जन्म देते ही वह उसी जगह पर मर गई। उतने में उधर से कई सारी भेड़ गुजर रही थी। वह शेर का बच्चा जिसने अभी अभी दुनिया में कदम रखा था, उन भेड़ों के साथ मिलकर चला गया। अब वह शेरनी का बच्चा उन भेड़ों के साथ ही रहने लगा और उन भेड़ों के साथ रहने की वजह से वह खुद को एक भेड़ ही समझ रहा था। उसने कभी मांस नहीं खाया और वो उन भेड़ों के साथ मिलकर घास खाने लगा था। उसे कुछ आइडिया ही नहीं था कि एक शेर कैसे रहता है और कैसे अपनी जिंदगी गुजरता है, और उसे ये तक नहीं पता था कि वह एक शेर है, क्योंकि उसके चारों तरफ भेड़ ही भेड़ थी और भेड़ के ही साथ में रहने लगा था। उसने कभी शेर की तरह नहीं दहाड़ा। फिर समय गुजरता गया और वह शेर का बच्चा एक जवान शेर बन गया। वह भेड़ों के झुंड में बिल्कुल अलग ही दिख रहा था, लेकिन भेड़ों के साथ रहकर भेड़ों को उसकी आदत हो गई। एक दिन एक बूढ़े शेर ने उन भेड़ों के झुंड पर हमला कर दिया। जब उस बूढ़े शेर ने भेड़ों के झुंड में उस जवान शेर को देखा तो वह हैरान हो गया। उसे अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हो रहा था। उसने देखा कि एक जवान शेर भेड़ों के साथ घूम रहा है। उसने पहले कभी ऐसा नहीं देखा था। वह भूल गया कि वह वहां पर भेड़ों को पकड़ने आया था। उसने सोचा कि वह शेर से बात करेगा और पूछेगा कि यह सब क्या हो रहा है। उस बूढ़े शेर ने भेड़ों के झुंड पर फिर से हमला किया उस शेर को पकड़ने के लिए। भेड़ों में जैसे ही उस बूढ़े शेर को देखा तो सब अपनी जान बचाकर भागने लगे और उन भेड़ों के साथ वह शेर भी अपनी जान बचाकर भागने लगा। कुछ देर के बाद उस बूढ़े शेर ने उस जवान शेर को पकड़ लिया। बूढ़े शेर ने उस जवान शेर को पकड़कर यह कहा, अरे बेवकूफ़, तू मुझे देखकर भाग क्यों रहा है? जवान शेर ने रोते हुए कहा, प्लीज़ मुझे छोड़ दो, मैं एक साधारण सा भेड़ हूँ, मुझे जाने दो। वो उस बूढ़े शेर को देखकर एक भेड़ की तरह कांप रहा था। बूढ़ा शेर ये सुनकर हैरान हो गया और वह समझ गया कि यहाँ पर क्या हो रहा था। बूढ़ा शेर उस जवान शेर को एक नदी के पास लेकर गया। यंग शेर वहां से भागने की कोशिश कर रहा था, लेकिन बूढ़े शेर ने उसको नदी की तरफ धकेलते हुए कहा कि अपने आप को इस पानी में देख। नदी का पानी पूरी तरह से शांत था। बूढ़े शेर ने जवान शेर को कहा कि अपने चेहरे को इस नदी में देखो और फिर मेरे चेहरे को देखो, अपनी बॉडी को नदी में देखो और फिर मेरी बॉडी को देखो। उस जवान शेर ने डरते हुए अपना चेहरा नदी में देखा और जैसे ही उसने अपना चेहरा नदी में देखा तो हैरान हो गया। उसने देखा कि वह एक भेड़ की तरह नहीं बल्कि एक शेर की तरह दिखता है।
वह रियलिटी को समझ गया कि वह एक भेड़ नहीं बल्कि एक शेर है, और एक सेकंड के अंदर ही उसने एक शेर की तरह दहाड़ा। उसकी दहाड़ को सुनकर पूरा जंगल कांप गया। उसने अपने आप को पहचान लिया, अपनी पावर्स को पहचान लिया, और तभी उसने अपने आप में एक ऐसी एनर्जी महसूस की जो उसने आज से पहले कभी नहीं की थी। फिर उसने सोचा कि एक भेड़ की तरह जीना रियलिटी नहीं थी, वह सिर्फ एक मेंटली कॉन्सेप्ट था। पर अब वो रियलिटी को जान चुका था। इस कहानी से बहुत ही डीप मैसेज निकलकर सामने आता है। अपने अंदर से उस वीकनेस को निकालो जो आपके अंदर झूठ बोल बोल कर बैठा है। आप भी एक शेर की तरह हो जो भीड़ों के बीच फंस चुके हो। आपके आसपास जितने भी लोग हैं वह आपको ये फील कराते हैं कि आप अपनी लाइफ में कुछ नहीं कर सकते हो, क्योंकि कहीं ना कहीं आप भी उनके साथ रह रहकर उनकी तरह बनने की कोशिश करते हो। आपको इस भीड़ से अलग खड़े रहना है और अपनी पोटेंशियल, अपनी पावर्स और अपनी एबिलिटी को पहचानना है। और जिस दिन आप अपनी पावर्स, अपनी एबिलिटी को पहचान लोगे, उस शेर की तरह तब आपको दहाड़ने से कोई भी नहीं रोक पाएगा। अगला कहानी है शरारती चूहा। एक बार की बात है, एक अनोखे छोटे से गांव में मुन्ना नाम का एक शरारती चूहा रहता था। वह हमेशा मजाक करता रहता था, जिससे उसके आसपास के सभी लोगों को परेशानी होती थी। एक दिन किसान के भंडारगृह में घुसते समय उसकी नज़र एक ऊंचे शेल्फ पर रखे पनीर के एक बड़े रसीले टुकड़े पर पड़ी। मुन्ना लोभ का विरोध नहीं कर सका और पनीर पाने के लिए ऊपर चढ़ने का फैसला किया। वह उछल कूद कर उस तक पहुंचने की कोशिश कर रहा था, लेकिन शेल्फ उसके लिए बहुत ऊंचा था। निराश और दृढ़ निश्चयी मुन्ना ने एक प्लान बनाई। उसने पास में लकड़ी के बक्सों का ढेर देखा और पनीर तक पहुंचने के लिए उन्हें सीढ़ी के रूप में उपयोग करने के बारे में सोचा। जैसे ही उसने बक्सों को एक के ऊपर एक रखा, मुन्ना और अधिक उत्साहित हो गया, ये सोचकर कि पनीर कितना स्वादिष्ट होगा। लेकिन जैसे ही वह शीर्ष पर पहुंचने वाला था, बक्से लड़खड़ा गए और गिर गए, जिससे मुन्ना जमीन पर गिर गया। वह भाग्यशाली था कि बिना किसी बड़ी चोट के बच गया, लेकिन उसे एहसास हुआ कि उसके शरारती तरीकों ने उसे नुकसान पहुंचाया है। वहां बैठे अपने आप पर दया करते हुए मुन्ना ने पास में एक अक्लमंद बूढ़े उल्लू को गुजरते हुए देखा कि उल्लू मुन्ना की हरकतों को देख रहा था और उसने कुछ सलाह देने का फैसला किया। उन्होंने कहा, मुन्ना, तुम्हारी शरारतें अस्थायी खुशी ला सकती हैं, लेकिन इससे नुकसान भी हो सकता है। शॉर्टकट अपनाने और परेशानी पैदा करने की कोशिश करने के बजाय धैर्य और कड़ी मेहनत का मूल्य क्यों नहीं सीखा जाए।
मुन्ना को गलती महसूस हुई और उसने सहमति में सिर हिलाया। उस दिन से उसने अपने तरीके बदलने का फैसला किया। उसने गांव के अन्य जानवरों की मदद करना शुरू कर दिया और उसकी शरारतें अच्छे कामों में बदल गईं, जिससे सभी के चेहरों पर मुस्कान आ गई। जैसे जैसे समय बीतता गया, मुन्ना अपनी दयालुता और मदद के लिए जाना जाने लगा। अन्य जानवरों ने उसके परिवर्तन की तारीफ की और उनके जीवन पर उसके सकारात्मक प्रभाव की सराहना की। उन्होंने सीखा कि शरारती होना कुछ समय के लिए मनोरंजन हो सकता है, लेकिन दयालु और दूसरों का ख्याल रखने से स्थायी खुशी मिलती है। और इस तरह मुन्ना, जो एक समय शरारती चूहा था, हमेशा खुशी से रहता था और पूरे गांव में खुशियां और मूल्यवान जीवन की शिक्षाएं फैलाता था। शरारती होने से अस्थायी खुशी मिल सकती है, लेकिन दयालु और दूसरों का ख्याल रखने से स्थायी खुशी मिलती है। Thanks for watching.